हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारी यूटीब चैनल नेचर लवर्स में फ्रेंड्स आप ये जो सिवन्ती की फ्लावर्स देख रहे हैं ये फ्लावर्स एक ही प्लावर्स पर आए हुए है और ये पौधा मैंने खुद तयार किया हुआ है ऐसे मैंने तीन पौधे तयार किये हुए है एक ही प्लावर्स पर बहुत सारी फ्लावर्स लेने की एक ट्रिक होती है जो आज मैं आप से शेयर कर रही हूँ जब पौधा एप्रोक्स पास से 6 इंच का हो तब आप टॉप से इसकी पिंचिंग करते जाएं पिंचिंग करना अर्थात उपर की कोपल को तोड़ना जैसे जैसे पौधा बड़ा होता जाए वैसे वैसे बार-बार आप इसकी पिंचिंग करते जाए पौधी पर जितनी multiple branch होंगी उतने ही जादा पौधी पर full आएंगे और हमारा पौधा fullों से भर जाएगा आशा है आपको ये मेरी छोटी सी ट्रिक मेरे द्वारा बनाया गया ये पौधा और उसमें लगे हुए ढेर सारी flowers आपको बहुत बहुत पसंद आये होगे प्लीज आप अपने इस चैनल को subscribe, like and share जरूर करें Thank you, have a nice day